नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Quick Hindi पर और मैं हूं अभिनव सिंह। तो दोस्तों इस वीडियो में आज मैं आपको डिजिटल फाइनेंस एंड बैंकिंग के क्वेश्चंस बताऊंगा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला आज का वीडियो। तो टोटल मैं 50 क्वेश्चन आज मैं बताऊंगा आपको, तो सब लोग रेडी हो जाइए, काफ़ी खास है आज का। जो न्यू सिलेबस ऐड हुआ है उसके आधार पे होगा ये। वैसे देखो इससे संबंधित मैं एक बैंकिंग के कई सारे क्वेश्चन मैं बता चुका हूँ आपसे, जो प्लेलिस्ट मिल जाएगा उसको तो आप लोग ज़रूर देख लेना। और जो भी मैं भारत सरकार की योजना है उसके बारे में बताया हूँ एक वीडियो में स्पेशली आपको, और एक वीडियो में बैंकिंग के भी बहुत सारा आप डिटेल्स आपको बता दिया हूँ। तो वो सब कुछ आप देख लोगे और इसको देख लोगे तो आपका इससे 10 से 15 क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में इस इससे संबंधित जो मैं बता रहा हूँ, और इससे बाहर से नहीं आएंगे जो भी मैं आपको पहले बताऊँ और ये बता रहा हूँ, ठीक है। तो वो सब देख के क्लियर हो जाएगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। ये सारे क्वेश्चन आपको quick Hindi डॉट इन पर भी मिल जाएंगे, वहाँ से भी आप जाके देख सकते हो, नोट कर सकते हो। और आप लोग मुझे फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर से ज़रूर सब लोग फॉलो करना, जो भी वहाँ यूज़ करते हो, ठीक है। और कोई भी सवाल तो पूछना और क्वेश्चन वहीं से भेजना आपको, क्योंकि क्वेश्चन नहीं भेजोगे तो प्रॉब्लम होगी। क्वेश्चन भेजते हो बहुत अच्छा लगता है, सबका आगे हेल्प मिलता है। जैसे ये क्वेश्चन मैं बताऊंगा ये सब सारे पूछे गए हैं एग्जाम में, ठीक है। चलिए फिर आज का स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, तो वीडियो को सब लोग लाइक कर देना, और जितने पहले के जितने भी हैं जो मैं सितंबर के लिए स्पेशली टेस्ट ले रहा हूँ वो सब ज़रूर से ज़रूर सब लोग देख लेना, ये तो हमेशा के लिए काम आएगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड में सीवीवी कितने डिजिट का होता है? देखो आज ज़्यादा टाइम भी नहीं दूंगा क्योंकि ज़्यादा कुछ समझाने को है नहीं, डायरेक्ट आंसर इसमें कुछ समझाने को ज़्यादा है नहीं, ठीक है, क्योंकि मैं डिटेल से पूरा क्वेश्चन ही समझ लो ले लिया हूँ, लगभग लगभग फिफ्टी क्वेश्चन है टोटल। तो इसका सही आंसर होगा three digit, C V V three digit का होता है। अब नेक्स्ट, क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड नंबर में कितने डिजिट होते हैं? देखो ये कई प्रकार के क्वेश्चन पूछ सकते हैं, पहले आप इसका आंसर दो। जनरली अब जो हम अभी देख रहे हैं उसका सिक्सटीन होता है, ठीक है, जो देख रहे हैं जनरली, और तेरह से लेके उन्नीस तक, एक दिन मैंने आपको बताया भी था, अगर ऑप्शन में ऐसा है कि तेरह से लेके उन्नीस तक हो सकता है तो उसको आपको टिक कर देना है, अगर ऑप्शन में है आप में तो। वैसे जनरली सोलह चलता है, जो मेरे पास जितने सारे कार्ड हैं सब सोलह है, जो मैं आज तक देखा हूँ सब सोलह ही देखा हूँ, लेकिन बताते हैं कि तेरह से उन्नीस तक भी होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट, सी वी वी का पूर्ण रूप क्या होता है? ये सी वी वी होता क्या है? देखो हमारे जो ए टी एम कार्ड होता है हम लोग यूज़ करते हैं, उसमें देखोगे तो एक थ्री डिजिट का बना होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा कार्ड वेरिफिकेशन वैल्यू, ठीक है, A number, card verification value. अब नेक्स्ट, यूएसएसडी के द्वारा फंड ट्रांसफर की क्या सीमा होती है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आज मैं सारा क्वेश्चन लगभग लगभग बताऊंगा और मैं जो बचेगा पहले बता चुका हूँ, आगे भी लेता रहूँगा, आपको ध्यान देना है। तो इसमें क्या होता है, देखो पाँच हज़ार एक दिन में कर सकते हैं और पचास हज़ार एक साल में कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए एन बी दोनों, ध्यान देना ये बात। अब next, M M I D, ये क्या होता है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? एम एम आई डी होता क्या, एक सात डिजिट का, सेवन डिजिट का एक कोड होता है जो आई पी एस जो हम लोग करते हैं उसमें you, use किया जाता है, ठीक है, जो कि बैंक द्वारा हमें मिलता है। उसका फुल फॉर्म क्या होता है? मोबाइल मनी आइडेंटिफायर, ये सी नंबर वाला, ठीक है। अब नेक्स्ट, ए ई पी एस का पूर्ण रूप क्या होता है? तो सिंपल सा ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, Aadhaar enabled payment system, A number वाला इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, यूएसएसडी आधारित मोबाइल बैंकिंग का उपयोग करने के लिए इंटरनेट ज़रूरी होता है, ट्रू है कि फॉल्स? ट्रू एंड फॉल्स के वैसे पाँच से लेकर ट्वेंटी क्वेश्चन लोग बता रहे थे बस, मतलब किसी किसी में पाँच आएगा, आठ आएगा, दस आएगा, पंद्रह आएगा, बीस आएगा, ये आपको ध्यान देना है। जिसका बहुत ज़्यादा आ जाएगा बीस आ जाएगा, इससे ज़्यादा बीस तो बहुत कम लोग बता रहे थे वैसे। तो ये हो जाएगा फॉल्स क्योंकि इंटरनेट की ज़रूरत नहीं होती है। ध्यान देना, यूएसडी से हम जब ट्रांसफ़र करते हैं तो हमें इंटरनेट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब नेक्स्ट, बैंकिंग ग्राहक कितना डायल करें यूएसडी सेवा उठाने के लिए, बैंक में क्या यूज़ किया जाता है? यहाँ स्टार होना चाहिए वैसे, यहाँ भी ध्यान देना है आपको। तो सिंपल सा ये, यही इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी नंबर वाला। इसको हम डायल करते हैं यूएसडी सेवा का लाभ लेने के लिए। अब नेक्स्ट, निम्न में ए ई पी एस के द्वारा क्या सुविधा मिलती है? अभी ए ई पी एस आया था ना फुल फॉर्म उसका, तो उसके बारे में डिटेल भी जान लो आप। ये ऐसे ऐसे अलग अलग क्वेश्चन आ सकते हैं, इसलिए मैं आपको सारा मतलब सब आए हुए क्वेश्चन हैं एग्जाम में इस बार। तो नकद जमा कर सकते हैं आधार से, आधार फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं और नकद निकासी भी कर सकते हैं, तो उपरोक्त सभी हो जाएगा। ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं, पैसे को भी कहीं भेजना हो भेज सकते हैं। अब नेक्स्ट, क्यूआर कोड में कितने अल्फ़ा न्यूमेरिक वर्ड संग्रहित किए जा सकते हैं, मतलब होते हैं कुल मिला के उसमें कितने मैक्सिमम। तो क्या होगा इसका सही आंसर? मैं वैसे बता चुका हूँ ये एक इस कई इस सब के बारे में वैसे लगभग लगभग मैं आप, आपसे बीच बीच में बताता ही रहता हूँ, लेकिन ये अलग से मैं बता बना दे रहा हूँ आप सबके लिए। तो इसका सही आंसर होगा C number four two nine six. Alpha numeric की बात करें तो ध्यान देना है। अब नेक्स्ट, क्यूआर कोड का पूर्ण रूप क्या होता है? सिंपल सा है ये, लेकिन पूछा जाता है क्विक रिस्पॉन्स कोड, ये सब तो क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको, दस पंद्रह क्वेश्चन आएंगे जिसमें से पाँच छः बहुत ज़्यादा सिंपल होंगे, कुछ डिफिकल्ट होंगे होंगे इन्हीं सब में और बाहर से थोड़ी ना आएंगे। जो मैं पहले बताया ना आपसे, बता चुका हूँ, उसको सबको देखना है आपको। नेक्स्ट, ओटीपी को फिर से भेजने के लिए कितनी बार अनुरोध किया जा सकता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। तो इसका सही आंसर क्या होगा? पाँच हो जाएगा। मतलब फाइव टाइम हम होता है किसी किसी में पाँच बार अलाउड करते हैं, ठीक है, लेकिन सब में वो भी नहीं। अब नेक्स्ट, क्यूआर कोड को कौन और कब विकसित किया था? ये भी most important question है, ये एग्जाम में पूछा जा चुका है, ये सेम क्वेश्चन है ऐसे ही। तो इसका सही आंसर क्या होगा? डेंसो वेब, उन्नीस सौ चौरानवे में इन्होंने इसको बनाया था। अब नेक्स्ट, क्यूआर कोड में कितने नंबर संग्रहित हो सकते हैं? अभी क्या आया था? अल्फा न्यूमेरिक, अभी क्या है? नंबर। तो दोनों आपको अलग अलग ध्यान देना है क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोनों। नंबर में मतलब नंबर में बताना आपको, अल्फा न्यूमेरिक में क्या था? फोर टू नाइन सिक्स था, नंबर में सेवन जीरो एट नाइन हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है ये सब, सारे इंपॉर्टेंट, इतना समझ के चलना। अब नेक्स्ट, यूपीआई का पूर्ण रूप क्या होता है? सिंपल सा ये यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, ए नंबर वाला, ठीक है, लेकिन इंपॉर्टेंट तो बहुत है, सब जानते हो। अब नेक्स्ट, जिस बैंक से क्रेडिट कार्ड ले रहे हैं उस बैंक का अकाउंट होना ज़रूरी होता है, ट्रू है कि फॉल्स? ये हो जाएगा, क्या हो जाएगा? फॉल्स हो जाएगा, क्योंकि हम बिना मतलब बैंक में अकाउंट नहीं फिर भी क्रेडिट कार्ड हमें मिल जाता है, ठीक है, ऐसा होता है। अब नेक्स्ट, यूपीआई किसके द्वारा विकसित किया गया? क्रेडिट कार्ड तो मिल जाता है लेकिन डेबिट कार्ड नहीं मिलता। डेबिट कार्ड के लिए अकाउंट होना ज़रूरी होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। दोनों में मतलब क्वेश्चन कुछ भी आ सकता है, तो आपको दोनों में एकदम एग्जैक्टली पता होना चाहिए क्या क्या होता है। यूपीआई किसके द्वारा विकसित किया गया था? एनपीसीआई द्वारा, ठीक है, national payment corporation of India, इसके द्वारा विकसित किया गया था। सारे मतलब उसी के अंडर में आते हैं आजकल जितने भी चल रहे हैं। अब नेक्स्ट, यूपीआई की सेवा कब शुरू की गई थी? मतलब भारत में कब लॉन्च हुआ यूपीआई?
क्या हो गया इसका सही आंसर? बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। तो 11 अप्रैल 2016, ठीक है, सब ध्यान देना है आपको। अब नेक्स्ट, बैंक द्वारा जारी किए जाने वाले ओटीपी में कितनी संख्याएं होती हैं? ये भी most important question है। इसमें देखो कई सारे बात हो जाती है। मैं देखो मैं कई बार ओटीपी यूज़ करता हूँ, मनी ट्रांसफ़र भी करता हूँ, तो कभी-कभी देखो 8 भी आता है मेरे पास। बैंक में देखता हूँ एसबीआई यूज़ करता हूँ तो 8 ही आते हैं उसमें, किसी किसी में देखता हूँ 6 आते हैं, ठीक है, और 4 भी आते हैं ओटीपी। तो ओटीपी लेकिन बैंक की बात कर रहा है तो मैं 4 से 6 पे कर रहा हूँ आपको, लेकिन वैसे 8 अलग-अलग एग्ज़ाम में कैसा पूछेगा वो आपको डिपेंड करता है। बैंक द्वारा ओटीपी कितनी संख्याएं होती है, किसी में 6, किसी में 8, किसी में 4 भी होती हैं, तो इसलिए मैं 4 से 8 कर रहा हूँ आपको बताने के लिए सिर्फ। लेकिन अलग-अलग आएगा एग्जाम में जहाँ तक उम्मीद है मुझे, तो 8 पे आपको करना है क्योंकि 8 स्ट्रांग भी होता है। अगर अलग-अलग आता है तो 6 ना आए, 8 6 भी होता है, कई के सारा मैं देखा हूँ 6 भी होता है, 8 भी लेकिन मैं देखा हूँ अपने आंखों से, मतलब मेरे तो 8 ही आता है मेरे पे, इस वजह से मैं आपको बता रहा हूँ। तो आपको उस हिसाब से करना है। बैंक द्वारा 8 स्ट्रॉन्ग है सबसे ज़्यादा, अगर इस तरह से न दिया हो तो आपको 8 पे कर देना है, तो गलत नहीं हो सकता कभी भी, क्योंकि मेरे पे आता है, मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। और 6 भी मैं देखा हूँ इसलिए। अब नेक्स्ट, ओटीपी की समय सीमा क्या होती है? कितने देर तक ओटीपी, कितनी देर बाद एक्सपायर हो जाता है ओटीपी? तो 10 मिनट, ठीक है, इसका आंसर होगा, इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट, ओटीपी की जगह एटीएम पिन का इस्तेमाल किया जा सकता है, ट्रू है कि फॉल्स? तो ये हो जाएगा फॉल्स, ठीक है, सिंपल सा है, वो अलग है ओटीपी और एटीएम पिन अलग है। अभी कुछ अब बैंक लॉन्च कर रहे हैं, केनरा बैंक ने तो लॉन्च कर दिया कि अपने एटीएम से अब पैसा निकालने जाओगे तो एक ओटीपी भी आएगा आपके फ़ोन पे सुरक्षा के लिए। किसी दिन आपको बता दूंगा इस डिटेल्स के बारे में। अब बैंक जो है एटीएम भी शुरू कर रहे हैं ओटीपी की सुविधा। अब नेक्स्ट, ओटीपी कहाँ भेजा जा सकता है? किसी की मोबाइल पर, पंजीकृत ईमेल पर, पंजीकृत मोबाइल पर, कैसा? वैसे इस इन सबसे इन सब क्वेश्चन में से कई सारे मैं आपको बता भी चुका हूँ पहले भी। तो इसका सी आंसर क्या होगा? दोनों, क्योंकि पंजीकृत ईमेल पे भी हो मतलब भेज सकते हैं ओटीपी और पंजीकृत मोबाइल पर भी हो सकता है। नेक्स्ट, ओटीपी का इस्तेमाल एक से अधिक लेन देन के लिए किया जा सकता है, ट्रू है कि फॉल्स? अब ओटीपी इसमें बैंकिंग से रिलेटेड है तो सारा चीज़ बैंकिंग की बात चल रही है, समझ लेना, इसको तो आपको समझना ही है। और ओटीपी तो सिर्फ बैंक में नहीं होता, बहुत जगह होता है, हर जगह। गूगल देखो अकाउंट्स में, ऐसा बहुत व्हाट्सएप में भी देखो ओटीपी होता है एक। तो क्या बोल रहा है कि एक से अधिक नहीं कर सकते, ठीक है, ये फॉल्स हो जाएगा, बोल रहा है कर सकते हैं, इसलिए फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट, कितनी बार ओटीपी गलत डालने पर कार्ड को ऑनलाइन पेमेंट के लिए ब्लॉक कर दिया जाता है?
मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी। इसका सही आंसर क्या होगा? तीन से अधिक बार अगर आप किए तो खतरा हुआ, इतना समझ चलना। अब नेक्स्ट, यू यूएसएसडी का पूर्ण रूप क्या है? ये तो मान लो सिंपल सा क्वेश्चन है, ये मैं कई बार बता भी चुका हूँ आपसे। यही है वो कोड जो स्टार डबल नाइन हैश करके यूज़ करते हैं, यूएसएसडी कोड। वैसे अपने मोबाइल पे भी स्टार वन फोर वन हैश हम लोग star triple one hash use करते हैं, सब यूएसएसडी कोड ही होते हैं। ये बैंकिंग का है स्टार डबल नाइन हैश, नहीं तो आप इसमें भी कंफ्यूज कभी मत होना। तो इसका सही आंसर होगा ये अनस्ट्रक्चर सप्लीमेंट्री सर्विस डेटा, ठीक है। अब नेक्स्ट, यूएसएसडी के द्वारा लेन देन के लिए क्या आवश्यक है? इतना डायल करना है आपको, एमएमआईडी भी ज़रूरत होती है, एमपीआईएन की भी ज़रूरत होती है, या फिर उपरोक्त सभी, क्या आंसर इसका होगा? तो एमपीआईएन का मतलब क्या होता है? Mobile बैंकिंग personal identification number होता है एमआईपीएन का मतलब, ठीक है। और एमएमआईडी अभी मैंने आपको बताया, मोबाइल मनी आइडेंटिफायर। तो इस, इसका आंसर क्या होगा? उपरोक्त सभी हो जाए, क्योंकि सारी सभी की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। अब नेक्स्ट, यूटीआर का नंबर क्या होता है? मतलब यूटीआर नंबर क्या है? most important question है ये। अभी जैसे ये सारे क्वेश्चन हैं, ज़रूरी नहीं कि ऐसे ही आएंगे जैसे मैं पूछ रहा हूँ, उसमें अलग लैंग्वेज में पूछ सकते हैं। जैसे ये पूछ लेंगे कि यूटीआर में कितने डिजिट होते हैं, कहाँ यूज़ होता है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, ऐसा पूछेंगे। तो यूटीआर में कितने डिजिट होते हैं? ट्वेंटी टू, ठीक है। और आरटीजीएस में इसका यूज़ किया जाता है, पहली। दूसरी बात। तीसरी बात, इसका full form unique transaction reference होता है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑल ऑफ एबव, ठीक है। most important question है ये। अब नेक्स्ट, आईएफएससी क्या होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी। तो ये सिंपल सा है ये भी। इसका फुल फॉर्म होता है Indian financial service system code, ठीक। दूसरी बात, ये ग्यारह अंकों का होता है, चार अंक बैंक के लिए होता है, बीच में एक जीरो होता है, आप ध्यान दोगे तो बीच में एक जीरो होता है और छः अंक शाखा प्रतिनिधित्व करता है। तो बीच में एक जीरो भी होता है, आपको ध्यान देना, छः चार दस होगा, एक जीरो मिला के ग्यारह हो जाता है, ऐसा होता है ये, ठीक है। अब नेक्स्ट, स्विफ्ट का पूर्ण रूप क्या होता है? मतलब स्विफ्ट स्टैंड फॉर लिखा हुआ इंग्लिश में इसमें, इसका फुल फॉर्म क्या होता है वैसे? most important question है ये। अब स्विफ्ट होता क्या है? जैसे हम लोग जब कोई भी पैसा ट्रांसफ़र करते हैं तो आईएफएससी कोड का यूज़ करते हैं। जैसे कहीं भेजना हो, इंडिया में भेजना हो तो क्या करते हैं, आईएफएससी कोड यूज़ करते हैं। वैसे ही अगर हमें पैसा विदेशों में भेजना है तो स्विफ्ट कोड यूज़ करते हैं। ठीक है, आपका विदेशों से पैसा आपके खाते में आएगा तो भी स्विफ्ट कोड लगेगा उसमें। जैसे मेरा स्विफ्ट कोड ज़रूरी होता है क्योंकि डॉलर में पैसा आता है मेरा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Society for world wide interbank financial telecommunication code. ध्यान देना आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, नोट कर लो इसको, ठीक है। अब नेक्स्ट, आईएमपीएस कब शुरू किया गया, कब लॉन्च किया गया ये? इमीडिएट पेमेंट सर्विस है ना, इंपॉर्टेंट है बहुत, इससे संबंधित कई सारे क्वेश्चन आए, आते हैं एग्जाम में। इसका सही आंसर क्या होगा? 22 नवंबर 2010 को ये लॉन्च किया गया था। अब नेक्स्ट, आईएमपीएस द्वारा भुगतान करने के लिए किसका उपयोग किया जा सकता है? आधार संख्या, खाता संख्या, एफसी कोड या फिर MMID and mobile number. Most important question है ये। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, सिंपल सा ही है, क्योंकि हम जानते हो ना सब लोग, आधार से भी आजकल चल रहा है, खाता संख्या और एफसी कोड तो ज़रूरी हो, मतलब से काम हो ही जाता है, और एमएमआईडी और मोबाइल नंबर से भी काम हो जाता है, ठीक है। तो सारे हो जाएंगे इसका सही आंसर। अब नेक्स्ट, आईएमपीएस का लाभ उठाने के लिए ग्राहक के पास बैंक खाता ज़रूरी होता है, ट्रू है कि फॉल्स? जो इमीडिएट पेमेंट सर्विस होता है उसका लाभ लेने के लिए आपको बैंक खाता ज़रूरी है या नहीं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। पैसा कैसे ट्रांसफ़र करोगे आप? ये क्या बोल रहा है, बहुत ज़रूरी है होना, जबकि ये फॉल्स हो जाएगा। बिना बैंक खाते के भी आप कर सकते हो, पीपीआई जो सिस्टम होता है उसके द्वारा, ठीक है। अब नेक्स्ट, पीपीआई स्टैंड फॉर, अब आपके दिमाग में आया होगा कि पीपीआई होता क्या है, है ना, इसलिए उसके बाद मैंने इसका क्वेश्चन लिया है। पीपीआई का मतलब होता है, मैं आपको बता देता हूँ, जैसे पेटीएम यूज़ करते हो आप, कहीं आपको पैसा ट्रांसफ़र करना है तो उसमें बैंक खाता की ज़रूरत पड़ती है नहीं ना, लेकिन आपके पास ट्रांसफ़र करना है तो पैसे तो ज़रूरी है, खाते में होना चाहिए, मतलब पेटीएम में अगर आपके पैसे होंगे तभी आप ट्रांसफ़र कर सकते हो, उसी को बोलते हैं पीपीआई। पीपीआई का मतलब होता है प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। और एक बात ध्यान देना आपको, पी प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट, ये बात ध्यान देना है, इसका मतलब यही होता है कि पहले से आपके जो ई वॉलेट है उसमें पैसे हैं। दूसरी बात, पेमेंट प्रोटेक्शन इंश्योरेंस, ये जो है ये भी फुल फॉर्म होता है इसका पीपीआई का। ये दोनों डिजिटल फाइनेंस के टर्म्स हैं, बैंकिंग के हैं, इस वजह से दोनों मैंने आपको बता दिया, तो आपको दोनों ध्यान से देखना है, समझना है, करना है, ठीक है। मैं इसको दोनों कर रहा हूँ, लेकिन ज़रूरी ये नहीं कि आपको दोनों कर देना, देख देख के करना है, दोनों अगर है तो करना है, नहीं तो नहीं करना है, ठीक है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने भीम ऐप को विकसित किया? ये समझ लो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है वैसे, किसने किया? सिंपल सा है, NPCI, national payment corporation of India, यही सबका किया है वैसे, जितने भी यूपीआई हुआ, जितने भी नाम आते हैं जो डिजिटल फाइनेंस के जो एप्लीकेशंस नए नए निकले हुए हैं, जो सिस्टम्स, वो सब एनपीसीआई कर द्वारा ही करते हैं। अब नेक्स्ट, आरटीजीएस का पूर्ण रूप क्या है? अब देखो आरटीजीएस थोड़ा हाई लेवल हो जाता है। अभी क्या हम लोग देख रहे थे यूपीआई, भीम, एनपीसीआई, ये सब सारी चीज़ें, लेकिन आरटीजीएस उससे ऊपर है, पहले से था ये, ये सब तो अभी लॉन्च ही है, लेकिन ये सब पहले से ही था, जो कि मैं आप सबसे बता चुका हूँ वैसे इन सब के बारे में काफ़ी कुछ। तो आरटीजीएस मतलब सिंपल सा है, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट होता है इसका मतलब, ये सी नंबर वाला, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट, आरटीजीएस वाला न्यूनतम सीमा क्या है भुगतान करने के लिए? और एक बात पूछ सकते हैं कि सबसे अच्छी सेवा क्या है इनमें से, मतलब पैसे ट्रांसफ़र करने की अगर पूछे तो सबसे अच्छी और सबसे विश्वसनीय कौन सी सेवा मानी जाती है, तो आरटीजीएस ही आता है। जैसे बिजनेसमैन लोग यही यूज़ करते हैं ना, क्योंकि ये सबसे अच्छी होती है। तो दो लाख से कम से कम हम उससे कम नहीं कर सकते, दो लाख कम से कम करना पड़ेगा आपको ट्रांसफ़र करना है तो। अब नेक्स्ट, नकद निकासी के लिए डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड उपयोग कर सकते हैं, मतलब दोनों का प्रयोग किया जा सकता है, सिर्फ एक ही। डेबिट कार्ड जो जो अपना हम लोग यूज़ करते हैं वो होता है डेबिट कार्ड, मतलब पहले से इसमें पैसा है, क्रेडिट कार्ड मतलब बाद में पैसा जमा किया जाएगा, पहले हम खर्च कर लेंगे, तो ये ट्रू हो जाएगा क्योंकि हम दोनों से कर सकते हैं, अलाउड होता है। सब में नहीं होता, किसी किसी क्रेडिट कार्ड भी कई प्रकार के होते हैं, किसी किसी क्रेडिट कार्ड में अलाउड होता है, पैसे आप निकाल सकते हो, किसी किसी में सिर्फ शॉपिंग ही कर सकते हो, बस ऐसा होता है, मतलब अलग अलग टाइप के होते हैं क्रेडिट कार्ड भी। अब नेक्स्ट, भीम ऐप कितनी भाषाएं होती हैं, कितनी भाषाओं में मतलब भीम ऐप है अभी प्रेजेंट टाइम में टोटल? वैसे मैं बता चुका हूँ आपको इसके बारे में, तो इसका सही होगा थर्टीन, ठीक है, टोटल तेरह भाषाओं में अभी है, इंग्लिश इंक्लूड, इंग्लिश भी है उसी में, इंग्लिश के साथ साथ टोटल तेरह भाषाएं हैं। अब नेक्स्ट, भीम ऐप के द्वारा किस भुगतान सेवा का उपयोग किया जाता है?
I M P S, N E F T, R T G S, M P I N, important question है बहुत। तो, तो देखो भीम ऐप से भी हम लोग तुरंत जैसे इधर भेजे नहीं उधर पहुंचा नहीं, ऐसा होता है, उसको आई एम पी एस ही बोलते हैं, इमीडिएट पेमेंट सर्विस में आ जाता है वो, ठीक है। अब नेक्स्ट, भीम ऐप में प्रतिदिन लेन देन की अधिकतम क्या सीमा होती है? इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अधिकतम कितना हम कर सकते हैं, वैसे मैं बता चुका हूँ आपसे इसके बारे में। तो इसका सही आंसर होगा, इसमें कन्फ्यूजन रहते हैं बहुत लोग, लेकिन इसका सही आंसर होगा फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं होना है किसी को, फोर्टी थाउजेंड बिंदास। अब नेक्स्ट, आरटीजीएस द्वारा पेमेंट ट्रांसफ़र की समय सीमा क्या है? कार्य दिवस पर आठ से छः बजे तक कर सकते हैं, या फिर किसी भी दिन आठ से छः बजे तक, आठ से साढ़े पाँच है, क्या है? पहली बात आपको ये ध्यान देना है कि आठ बजे से छः बजे तक होता है, आठ बजे सुबह से छः बजे शाम तक, वो भी कार्य दिवस ही, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ए नंबर हो जाएगा। ध्यान से एकदम समझना है आपको, कार्य दिवस आठ से लेके छः तक, सुबह आठ से शाम छः बजे तक। अब नेक्स्ट, I M P S क्या है? अभी मैं, अब ये इससे आपको पूरा डिटेल हो जाएगा आई एम पी एस के बारे में। इसमें मैं सारा कवर कर ले रहा हूँ, इतना समझ के चलना है सबको। तो क्या होगा, एक बार में अधिकतम, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है इसमें, एक बार में हम अधिकतम दो लाख से ज़्यादा नहीं कर सकते। किसके द्वारा? I am P S के द्वारा। ये बहुत बड़ी बात है। और भुगतान करने की कोई समय सीमा नहीं होती इसकी, रात को भी कर सकते हो आप। इमीडिएट पेमेंट सर्विस का फुल फॉर्म होता ही है, उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। बड़ा इंपॉर्टेंट है ये, अलग अलग क्वेश्चन आएंगे, मतलब इसमें भुगतान की समय सीमा नहीं होती। पहली चीज़ दो लाख अधिकतम एक बार में। अब नेक्स्ट, भारतीय मुद्रा चिन्ह आधिकारिक तौर पर कब अपनाया गया? समझते हो ना, भारतीय रुपया जो है रा और आर दोनों मिक्स है एक में ही, जो आजकल चल रहा है, सब लोग इतना तो सब लोग जानते हो। तो पंद्रह जुलाई दो हज़ार दस को ये एडॉप्ट किया गया था ऑफिशियली, ठीक है, भारत सरकार ने इसको अडॉप्ट किया। अब नेक्स्ट, रुपे डेबिट कार्ड क्या होता है? आजकल इसका जलवा चल रहा है पूरे वर्ल्ड में। अभी भूटान में मोदी जी गए थे तो वहाँ पे लॉन्च किया, और यूएई संयुक्त अरब अमीरात, वहाँ भी रुपे कार्ड लॉन्च किया गया। तो ये डोमेस्टिक है, मतलब अपने घर का है, भारत का, पहली चीज़। दूसरी चीज़ एनपीसीआई द्वारा जारी, सभी एटीएम और पीओ सारा सही है इसका, ठीक है, अपने भारत का है, पहली बात ये हमें पता होना चाहिए, सबसे बड़ी बात ये है, ठीक है। RuPay card, RuPay debit card सब चल रहा है अब तो। अब नेक्स्ट, भारतीय मुद्रा चिन्ह किन भाषाओं में है? Most important question.
मतलब ये क्वेश्चन तो ये किसी ने मेरे पास भेजा नहीं था, लेकिन मैं आपको बता इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि क्या पता पूछ ले, ठीक, इसलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। भारतीय मुद्रा किन भाषाओं में है जो आर और रा दोनों मिक्स है? तो जो देवनागरी है, जो रा है, रा अपना देसी भाषा, वो देवनागरी हिंदी वाला, और रोमन जो है आर है, तो इसको सही आंसर क्या होगा? ये देवनागरी और रोमन, ध्यान से आपको समझना है। अब नेक्स्ट, पी आई एन जिसको पिन बोलते हैं, जनरली बड़ा पॉपुलर है ये, उसका फुल फॉर्म क्या होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी है। तो क्या होगा इसका फुल फॉर्म? तो सही हो जाए पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर, ठीक है। अब नेक्स्ट, बैंक कॉरेस्पॉन्डेंस कौन होता है? एक पूछते हैं बैंक मित्र कौन होता है, एक पूछते हैं बैंक कॉरेस्पॉन्डेंस कौन होता है, तो दोनों लगभग सेम होता है, ये बात आपको ध्यान देना है। क्या होगा इसका सही आंसर? एक एजेंट जो बैंकिंग सर्विस प्रदान करता है। देखो हम लोग जैसे सीएससी जो होता है, कॉमन सीएससी का फुल फॉर्म होता है कॉमन सर्विस सेंटर, ये आपको पता होना चाहिए, ये भी हमारे सिलेबस में है। तो वो जो लेता है, जो सारा बैंक का काम करता है, उसी को बोलते हैं बैंक मित्र बोले या फिर बैंक कॉरेस्पॉन्डेंस बोले, ठीक है, दोनों। अब नेक्स्ट, मुद्रा का अर्थ क्या होता है? कभी-कभी क्या होता है, जैसे मैं बताता रहता हूँ ऐसे ही, तो कोई क्वेश्चन मैं गलत बता देता हूँ आपसे, मतलब ऐसा हो जाता है मेरे से भी, क्योंकि जानते हो ना इतना सारा क्वेश्चन बताते बताते दिमाग थोड़ा खाली हो जाता है। इसका सही आंसर क्या होगा? वैसे कोशिश करता हूँ गलती ना हो। Micro units development refinance agency इसका फुल फॉर्म होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ये होता क्या है, ये लोन दिया जाता है जो छोटे बिजनेस के लिए ये होता है, ठीक है। इसमें पचास हज़ार से दस लाख तक लोन देते हैं। इसके बारे में मैं आपसे बता चुका हूँ वैसे, जो पहले की वीडियोस हैं उसमें, बाकी सब। अब नेक्स्ट, एन ई एफ टी द्वारा ट्रांसफ़र करने की समय सीमा क्या होती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसमें ये नहीं लिखा हुआ बिजनेस, आपको ये ध्यान देना है कि वर्किंग डेज, मतलब वर्किंग डेज में ही होता है ये भी। जैसे ए, आपने अभी देखा आर टी जी एस, वहाँ पे लिखा था कि वर्किंग, वर्किंग डेज, तो इसमें भी वर्किंग डेज होगा, ठीक है।
इसका सही आंसर होगा आठ बजे से सात बजे तक। वो छः बजे तक था, ये सात बजे तक है। आरबीआई की बात कर रहा हूँ मैं। देखो कुछ बैंक है अपना अपना अलग अलग कर देती हैं। ये आरबीआई गाइडलाइंस की बात मैं कर रहा हूँ, आरबीआई में मैंने पढ़ा ये सब। तो इसमें आठ बजे सात बजे तक है वर्किंग डेज, ये भी आपको ध्यान देना है। अब नेक्स्ट, भारत की सबसे बड़ी बैंक कौन सी है? ये है आज का आखिरी क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है भी है, सिंपल सा है वैसे, कई बार बताया मैं आपसे। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सिंपल सा है, भारतीय स्टेट बैंक सबसे बड़ा बैंक है, ठीक है। और इन सब का अगर पूछे तो कौन, जितने बैंक है भारत में कौन संचालन करता है इनका? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यही संचालन करता है। ये सब सब मतलब पहले भी आपसे बहुत कुछ मैं बता चुका हूँ, बाकी कुछ और भी बहुत सारे क्वेश्चन इसके हैं जो मैं पहले आपको डिस्कस कर चुका हूँ। बैंकिंग के क्वेश्चंस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा सारा, ठीक है। फिर दोस्तों यही था आज का आखिरी क्वेश्चन। तो वीडियो पसंद आए सब लोग लाइक जरूर करना, और जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस करना, ठीक है। चलिए फिर आते हैं आज के जो मैंने उस दिन क्वेश्चन पूछा था उसके बारे में देखते हैं क्या क्या है। अब कल क्वेश्चन मैंने क्या पूछा था, राइटर में मैक्सिमम फॉन्ट साइज कितना होता है, ये पूछा था। मैक्सिमम पूछा था एकदम, ड्रॉप डाउन मेनू की बात मैंने नहीं किया था। एक क्वेश्चन ये था, तो इसका आंसर होगा ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन। और Calc में मैंने पूछा था, Calc में डिफ़ॉल्ट फॉन्ट साइज कितनी होती है, मैं आपको दिखा देता हूँ प्रैक्टिकली, ठीक है। देखो ये है राइटर, डिफ़ॉल्ट इसमें ट्वेल्व है, बारह दिख रहा है ना। और इसमें अगर ड्रॉप डाउन मेन्यू की बात करें तो मैक्सिमम देख लो 96 है, ये दिख रहा है 96, और मिनिमम इसमें 6 है, ठीक है। वैसे अगर इसमें मैक्सिमम पूछा था मैंने, मैंने 1000 इसमें कर रहा हूँ, अपने आप खुद ही आ जाएगा। इसमें 1000 करने के बाद लिख के क्या आ रहा है कि ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन, बस इससे ज़्यादा इसमें नहीं हो सकता। जब जो चीज़ लिखा है वही माना जाएगा, ठीक है, ये बात ध्यान देना हमें। तो ये हमारा हो गया क्या, Calc नहीं राइटर है ये। राइटर में कल मैंने एक क्वेश्चन और पूछा था आपसे, जो कि कंफ्यूज थे कुछ लोग, मैं गलती कर दी थी उसमें, मैं बता रहा हूँ आपको। मैंने कहा था कमेंट में कमेंट ऐड करने की शॉर्टकट की क्या होती है राइटर में, तो मैंने एक ऑप्शन दिया था control plus shift plus C, और मैंने उसको सही आंसर भी बता दिया था आपसे। लेकिन आप में से किसी लोगों ने, मुझे किसी ने नहीं बताया कि वो गलत है, सबने उसी पे मैं देख रहा था, कर भी रहे थे। तो आप लोग, मैंने जबकि प्रैक्टिकली बताया था, तो आपको ये सब ध्यान देना है। मान लो मुझसे कोई गलती हो जाए तो आपको उसको सुधार करना है, वो आपकी जिम्मेदारी बनती है, ठीक है। क्योंकि मैं जब बता चुका हूँ आपसे एकदम अच्छे, नकल मत किया करो, ठीक है, आपको सीखना है। चलिए फिर देखते हैं Calc वाले में कितना होता है। Calc में डिफ़ॉल्ट देखो ये टेन है, दिख रहा है, बाकी वैसा इसमें भी है।
बाकी जो मैंने उसमें बताया मैक्सिमम उसमें भी है। और राइटर की बात करें, यहाँ देखो लिखा हुआ है डिफ़ॉल्ट फोर्टी फोर है डिफ़ॉल्ट, और मैक्सिमम इसमें भी वही है ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन, मैं जानता हूँ इसको, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। फोर्टी फोर इसमें क्या है, डिफ़ॉल्ट है, दिख रहा है ना। तो ये आपको ध्यान देना, मैंने आपको बताया वैसे उसमें क्या बोलते हैं जब मैं बता रहा था प्रैक्टिकली। तो आज का आंसर किसने दिया? आरती यादव, जीतू कुमार, सोनम भरद्वाज, शाहिद अली सिद्दीकी, राम कुमार अग्रवाल, गौरव शर्मा। कम से कम ये सब ने तो मतलब देखा था उसको ध्यान से वीडियो, ये अच्छी बात है। कई लोगों ने देखा था वैसे और, और लोगों ने भी। तो आपको बताना है क्वेश्चन आज का क्या है, मुद्रा में कितनी कैटेगरी होती है टोटल, और number of passport offices India में कितनी है। इन दोनों का आंसर देना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोनों, ठीक है। तो आंसर सबको देना है। फिर दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, लाइक कर देना सब लोग, और जो लोग नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।